आप सभी लोगों को इस YouTube चैनल के माध्यम से हम आपको बताऊंगा कि जो input device होती है उसको याद करने का हम एक ट्रिक बताऊंगा जो आप लोगों को याद करने में काफ़ी सहायक होगी। एमडी मसाला का नाम आप लोग ज़रूर सुना होगा। हम एमडी मसाला से ही आपको input device बताऊंगा। वीडियो बनाने का हमारा उद्देश्य है कि आप लोगों को कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ याद होनी चाहिए, तभी आप लोग कंपटीशन के एग्ज़ाम में फाइट कर पाएंगे। इसीलिए हम ट्रिक बना रहा हूँ। और आपको हम ये भी बता दूं कि जो भी हम ट्रिक बता रहे हैं आपको फोटो के माध्यम से input device दिखाऊंगा कि कौन-कौन input device होती है। एमडी का मसाला गांव शहर बराबर बराबर टॉप बिक्री जोरों पर। यहाँ हमने जी का मतलब गांव, एस का मतलब शहर, बी का मतलब बराबर, बी का मतलब बराबर, वी का मतलब बिक्री, जे का मतलब जोरों पर हमने दर्शाया है। अब इसका मैं अलग-अलग बताता हूँ कि क्या होता है। यम का मतलब mouse लिए हैं, डी का मतलब digital camera, के का मतलब keyboard, यम का मतलब माइक अब्लिक माइक्रोफोन, यम का मतलब मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। इस ट्रिक में ए का मतलब ऑप्टिकल मार्क रिकॉग्निशन, एस का मतलब smart card reader, एल का मतलब light pen, ए जो शब्द है इसको हमने कॉमन लिया हूँ ट्रिक बनाने के लिए। अब यहाँ जी का मतलब graphics tablet लिया हूँ, एस का मतलब scaner लिया हूँ, बी का मतलब बार कोड रीडर लिया हूँ, वी का मतलब बायोमेट्रिक सेंसर, टी का मतलब ट्रैक बॉल, अगला टी का मतलब touch screen, नेक्स्ट ओ का मतलब हमने इस ट्रिक में ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, पी का मतलब पंच कार्ड लिया हूँ, अगला पी का मतलब paper card reader, next वी का मतलब वेब कैमरा, जी का मतलब joystick. इतना हमने जो वर्ड लिया हूँ, इस वर्ड को आप लोगों को याद करना है। सिर्फ सिर्फ आपको याद क्या करना है, यमडी का मसाला गांव शहर बराबर टॉप बिक्री जोरों पर, इतना आपको याद करना है। इसमें क्या है, सभी input device आ जाती है। धन्यवाद।